Biography By Rohit channel पर आपका स्वागत है। नब्बे के दशक के अंत में आई Taal मूवी तो आपने देखी होगी, जो 13 अगस्त 1999 को रिलीज हुई थी। और इस मूवी में हमें नजर आए थे Anil Kapoor, akshy Khanna, Aishwarya Rai Bachchan, Amrish Puri, Alok nath, Supriya, Saurabh Shukla, Prithvi, Sushma Seth आदि कलाकारों ने इस मूवी में काम किया। हेलो फ्रेंड, मेरा नाम है रोहित कुमार और आप देख रहे हैं Biography By Rohit. इस वीडियो में हम Taal movie की कुछ अनसुनी बातें बताएंगे जो आपको शायद ही पता हो। अगर आपने हमारा channel Biography By Rohit subscribe नहीं किया है तो हमारे चैनल को जल्दी से जाके सब्सक्राइब कीजिए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। नंबर एक, आमिर खान को पहले akshy Khanna का रोल ऑफर किया गया था। नंबर दो, Anil Kapoor वाला रोल सबसे पहले गोविंदा को ऑफर किया गया, लेकिन इस रोल के लिए गोविंदा ने मना कर दिया। और इसके बाद Anil Kapoor वाला रोल आमिर खान को ऑफर किया गया, लेकिन आमिर खान ने भी इस रोल को करने से मना कर दिया। नंबर तीन, जब Anil Kapoor से उनकी भूमिका के लिए संपर्क किया गया तो उन्होंने सुभाष घई को सुझाव दिया कि केवल कमल हसन ही यह भूमिका कर सकते हैं, लेकिन बाद में सुभाष घई ने उन्हें भूमिका निभाने के लिए राजी कर लिया और उन्होंने यह भूमिका स्वीकार कर ली। नंबर चार, सुभाष घई ने उन्नीस सौ पचानवे में एक अलग फिल्म शिखर शुरू की थी, जिसमें ए आर रहमान, शाहरुख खान, जैकी श्रॉफ, मनीषा कोइराला ने संगीत दिया था। बाद में उन्होंने त्रिमूर्ति की इस असफलता के बाद इस प्रोजेक्ट को छोड़ने का फैसला किया और इसके बजाय परदेश बनाने का फैसला किया। शिखर की स्क्रिप्ट के कुछ हिस्सों का इस्तेमाल Taal में किया गया। नंबर पाँच, फिल्म की शूटिंग के दौरान akshy Khanna के बाल झड़ने की समस्या चरम पर थी। यह इतनी बड़ी समस्या बन गई कि सुभाष घई ने मीडिया में भी इस मुद्दे को उठाया। नंबर छः, इश्क बिना क्या जीना यारो, इस गाने को पहले शिखर फिल्म के लिए रिकॉर्ड किया गया, लेकिन शिखर फिल्म नहीं बन पाई और यह गाना Taal film में प्रयोग किया गया। नंबर सात, इस फिल्म में मूल कलाकार सलमान खान, महिमा चौधरी, आमिर खान थे, लेकिन कई कारणों से ऐसा नहीं हो सका। नंबर आठ, फिल्मों में मुख्य कलाकारों और क्रू के नाम ए अक्षर से शुरू होते हैं, जैसे Anil Kapoor, Aishwarya Rai, akshy Khanna, Alok nath, Amrish Puri, A R Rahman, Anand Bakshi. Number नौ, उन्नीस सौ सत्तानवे में फिल्म की कास्टिंग करते समय सुभाष घई akshy Khanna की भूमिका के लिए फरदीन खान को लेने के विचार पर विचार कर रहे थे, लेकिन फिरोज खान चाहते थे कि फरदीन सिर्फ उनके होम प्रोडक्शन प्रेम अगन पर ध्यान केंद्रित करें। नंबर दस, महिमा चौधरी के बाहर जाने के बाद मनीषा कोइराला मुख्य भूमिका की दावेदार थीं।
नंबर ग्यारह, इस फिल्म में आलोकनाथ का रोल सबसे पहले अनुपम खेर को ऑफर किया गया, लेकिन किन्हीं कारणों की वजह से वह इस रोल को नहीं कर पाए और अंत में यह रोल आलोकनाथ ने निभाया। नंबर बारह, यह फिल्म कनाडा में बड़े पैमाने पर सिनेमाघरों में रिलीज हुई। नंबर तेरह, इस फिल्म में शाहिद कपूर ने कहीं आग न लगे गीत में बैकग्राउंड डांसर के रूप में काम किया। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, Biography By Rohit चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।